दूस्तों आज हालत यह है कि किसी की कुहनी लगने से अगर आची छीट भी आ जाए ना तो इंसान को लगते है उसे कोरोना तो नहीं हो गया है मेट्रो में कोई खांस दे तो लोग चलती गाड़ी से बाहर कुट जाए आफिस में किसी को बुखार हो जाए तो शादी में हाफ डे देने वाला बॉस उसे महीने भर के लिए वर्क फ्रॉम दे देता है या कुल मिलाकर देश इतना घबराया हुआ है मानौ अरजुन कपूर की कोई नई फिल्म रिलीज होने वाली है या मोदी जी रात आठ बजे कोई नहीं घोशना करने वाले हुआ कभी कभी लगता है जो कुछ भी सत्थ हो रहा है ना वो हकीकत है या हॉलिवूड की कोई फिल्म है सवाल यह है कि हम क्या करें कि हम घबरा जाएं और कोरोना से जुड़े हर डरावने मैसेज को फैमली वाटसैप ग्रूप पर फारवड कर दूसरों की भी ऐसी की तैसी करते है या फिर नेट्प्लिक्स पर कोई फिल्म देखने के बाद चंदर क्रान के सो जाए आए इसे प् बाहर ना जाएं हो सकता है तीन घंटे घर पर बीवी के साथ रहने के बाद आपको यह लगने लगे कि इससे अच्छा तो मैं बाहर जाकर करोना का वाइरस तूंगा हूं जब तक जरूरी ना हो बाहर ना निकुए भीट भाडवाली जिस दूसरी जगे से आपको बचना है वो है वाट्सअप के फैमिली ग्रूप्स इस वर्थ देश में करोना के मरीजों से ज्यादा वाट्सअप पर कोरोना के डॉक्टर्स हो गया है फैमिली वाट्सअप ग्रूपों पर कोरोना को मारने के ऐसे ऐसे उपाय बताय जा रहे हैं जिसे पढ़ने के बाद खुद कोरोना असांसकर मर जाए इसके ऐसे वाट्सअप के साइंटिस्स लोगों से आपको बच कर रहना है यह वो वैग्यानिक हैं जिनकी माने तो चाइ वॉइस लोगें जो खुद कुछना करोना इस वाइरस के शिकार रहा है इसे आपको समझदार बढना हो लोगों को यह बताना है कि जिस तरीके से हर एक फ्रेंग्ड ज़रूरी नहीं वोता उसी तरह हर एक चीछ अको करोना नहीं होता है और करोना जान लिभर भी नहीं होत आपके नहाने पर अखबार में खबर चपती हो और हगने के बाद भी आप एक ही हाथ दोते हो तो हर कुछ रेर में हाथ को साफ जरूर रखे इतने हाथ धोएं कि ना धोने की वज़े से हाथ की मैल से छिप गई आपकी तकदीर की रेखाएं भी बाहर आजाएं ऐसे धोएं ज लगार आपको अपने मुः और हाथ को बार बार ना कि इतनो नदीक नहीं लाना अपने हाथ से अपने मुग को बार वर झूणा नहीं कि इन ही दोनों जगों से करोना का वायरस आपके शरीर में एंटर कर सकता है वैसे ये भी सच है कि जिस वक्त हम ये सोचते हैं कि वाइरस को लेकर इतनी टेंशन में है पूरिब दुनिया लेगिन वो हिंदुस्तानी ही क्या जो टेंशन के माहौल में भी अपने लिए खुशी न ढून ले कोरोना वाइरस के बहशत के बीच कुछ इस बात से बड़े खुश है कि उनके ऑफिस में वर्क फ्रॉंग हो गया है उन्हीं इस बार के दारा अच्छा लग रहा है कि उनका बॉस जो उन्हें शिफ्ट खत्म होने से पहले मरने भी नहीं देता था आफिस में हाट अटाइक भी आजये ना उससे किसी के मौत भी आजये तो काम खतम होने से पहले वो यम्राज को भी उसकी आत्मा नहीं ले जाने देता था वही बॉस आज खुद जख मार कर उन्हें कह रहा है कि बटा कुछ दिन के लिए ना तू वर्क फ्रॉम कर ले मतलब वो एंट्वाईज इसे किड्मी में स्टोन आने पर छुट्टी लेने के लिए बॉस को किड्मी निगाल कर दिखाने पर किती जिए देख इसमें स्टोन ह उसे आज से पर छीक मारने पर महीने भर वर्क फ्रॉम दे जाता है यह वो लोग है जिने कोरोना में भगवान दिखता है क्योंकि इनकी मरने से पहले बस एक ही ख्वाईश्ती कि है भगवान बस एक बार बस एक बार बस एक बार वर्क फ्रॉम दिलवा दे और आज जब उन क्लासेश अब कुछ दिनों के लिए नहीं होंगी कोरोना के वज़े से बगिए सावधान इंडिया तो है नहीं मगर फिर भी एंड में ही कहूंगा कि सतर्क रहें सावधान रहें भीड से बचें वाटसर पर वर्वर्ड को नचुए अपनी नाग मी नचुए और घर पर खाली दबाएं और लाइक शेयर जरूर करें